हेलो एवरीवन, दृष्टि आईएएस के इस नए प्लेटफॉर्म में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम भूगोल विषय के यानी नेट जेआरएफ Geography के सिलेबस के आधार पर एक सीरीज को यहाँ पर लेकर आए हैं जिसका नाम है Geography Concept टॉक। अब Geography Concept टॉक क्या है? तो Geography Concept टॉक के अंतर्गत हम इस वैकल्पिक विषय के यानी भूगोल वैकल्पिक विषय के इकाई के अनुसार वे कौन से टॉपिक हैं, वे कौन से विषय हैं जो महत्वपूर्ण है हमारी परीक्षा के लिहाज से, हम उन पर चर्चा करते हैं। खासकर किस किस चीज पर चर्चा करते हैं, उसके कंसेप्ट पर चर्चा करते हैं कि आखिर वह जो टॉपिक है उसका मेन कंसेप्ट क्या है, उस टॉपिक के बारे में डिटेल से यहाँ हम चर्चा करते हैं। तो हमने पिछले एक यूनिट से लेकर इकाई छः तक के प्रमुख टॉपिक पर चर्चा कर ली है। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है, ध्यान रखिएगा, इकाई सात से, जिसका नाम है सांस्कृतिक भूगोल। सांस्कृतिक भूगोल यानी Cultural Geography, Cultural Geography ये यूनिट नंबर सेवन से है, ठीक है, ध्यान रखिएगा यूनिट सेवन से ही लिया गया है। यूनिट सेवन का नाम क्या है? सांस्कृतिक, सामाजिक और राजनीतिक भूगोल। इसमें से हमने एक टॉपिक पिक किया है सांस्कृतिक भूगोल यानी Cultural Geography. हम बात करेंगे Cultural Geography के बारे में। जब भी हम बात करते हैं संस्कृति के संदर्भ में, ध्यान रखिएगा क्या नाम है इसका, सांस्कृतिक भूगोल। तो संस्कृति कहाँ पर निर्मित होती है? संस्कृति का निर्माण होता है एक समाज में, और समाज किससे मिलकर बनता है? मानव से मिलकर बनता है। यानी सांस्कृतिक भूगोल का संबंध किससे है? मानव से जुड़ा हुआ है। मानव का प्राकृतिक पर्यावरण के साथ जैसे ही संबंध स्थापित होता है, इनके बीच जो भी अंतरक्रियाएं होती हैं, यानी पर्यावरण यानी प्राकृतिक पर्यावरण और मानव के बीच जब अंतरक्रियाएं स्थापित होती हैं, तो उसके बाद कैसे सांस्कृतिक भूदृश्यों का निर्माण होता है, उन भूदृश्यों के आधार पर, वहां पर मानव की एक्टिविटीज के आधार पर, क्रियाकलापों के आधार पर ही एक भूगोल का निर्माण होता है, जिसे सांस्कृतिक भूगोल के नाम से जाना जाता है। क्यों ऐसा हम कह रहे हैं कि मानव की क्रियाकलापों के आधार पर? क्योंकि मानव अपनी आवश्यकता के अनुसार अपने ज्ञान और कौशल का इस्तेमाल करके, यानी मान लीजिए कि हमें सोफे की जरूरत है, तो हम हमारे ज्ञान और कुशलता का इस्तेमाल करके, क्योंकि मनुष्य को आवश्यकता है उसकी, तो वह प्राकृतिक पर्यावरण से कुछ चीजों को लेकर अपनी आवश्यकता के अनुसार उनमें परिमार्जन कर क्या करता है, एक कोई वस्तु का निर्माण करता है जो मनुष्य के लिए क्या है, आवश्यक है। यानी मनुष्य अपनी आवश्यकता के अनुसार ज्ञान और कौशल का इस्तेमाल करके पर्यावरण में जो परिवर्तन करता है, पर्यावरण के साथ जैसी अंतरक्रियाएं करता है, उसके बाद एक संस्कृति का निर्माण होता है, या आप कह सकते हैं एक सांस्कृतिक भूदृश्य का निर्माण होता है, भूदृश्य का निर्माण होता है। और ये सभी एक्टिविटीज मिलकर एक आ, पूरा एनवायरनमेंट क्रिएट करती हैं, है ना, उसे ही कहा जाता है सांस्कृतिक भूगोल। अब बात करें हम सांस्कृतिक भूगोल के संदर्भ में, तो ध्यान रखिए सांस्कृतिक भूगोल यानी ये किस पर डिपेंड करता है, पर्यावरण पर, कि जो प्राकृतिक पर्यावरण है वह किस प्रकार का है और प्राकृतिक पर्यावरण में या इन पर्यावरण में जो भी हमें परिस्थितियां मिली हैं उन परिस्थितियों में विभिन्नता की वजह से, ध्यान रखिए इन परिस्थितियों में विभिन्नता की वजह से प्राकृतिक पर्यावरण के कारण सांस्कृतिक विविधताएं पाई जाती हैं। जैसे आपने देखा होगा कि पर्वतीय क्षेत्र में जो प्राकृतिक पर्यावरण है वह अलग प्रकार से कार्य करता है, वह अलग प्रकार से है, जिस वजह से मानव की एक्टिविटीज वहाँ मैदानी क्षेत्रों वाले मानव की तुलना में अलग होंगी। ऐसे में जो पर्वतीय पर्वत पर लोग निवास करते हैं या जो पर्वतीय लोग हैं उनकी जो सांस्कृतिक प्रथाएं हैं, रीति रिवाज हैं, उनकी संस्कृति है, कुल मिलाकर कह सकते हैं उनका सांस्कृतिक भूगोल क्या है, अलग है। तो विभिन्न पर्यावरणीय या प्राकृतिक पर्यावरण में अंतर की वजह से जो सांस्कृतिक भूगोल है उसका उसमें भी परिवर्तन देखने को मिल सकता है, उसमें भी अंतर देखने को मिल सकता है। ठीक है, क्यों हमने अभी चर्चा की, क्योंकि प्राकृतिक पर्यावरण या जहां भी हम प्राकृतिक पर्यावरण की बात करेंगे उनकी वहां पर जो भौगोलिक दशाएं हैं उन भौगोलिक दशाओं में अंतर के कारण, ध्यान रखिए, या आप कह सकते हैं भौगोलिक पर्यावरण, इस भौगोलिक पर्यावरण में अंतर की वजह से जो संस्कृति है उनमें विभिन्नताएं पाई जाती हैं। मानव की क्रियाकलाप वहां पर, उनके रीति रिवाज, उनकी प्रथाएं ये भी अलग-अलग होती हैं, जिसका आप एग्जाम्पल समझ सकते हैं कि जो उत्तराखंड या आप कह सकते हैं हिमालयी क्षेत्र में लोग निवास करते हैं उनकी संस्कृतियों में डिफरेंस देखा जाता है मैदानी क्षेत्रों में निवास करने वाले लोगों की तुलना में। और आप उत्तर भारत और दक्षिण भारत में भी अंतर प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि यहाँ भी भौगोलिक जो दशाएं हैं भी अलग-अलग हैं। इस वजह से क्या है, वहाँ के भी रीति रिवाजों में और नॉर्थ इंडिया के भी रीति रिवाजों में क्या है, डिफरेंस पाया जाता है। तो इस प्रकार से जो भौगोलिक परिस्थितियां हैं, भौगोलिक जो पर्यावरण है, उसके आधार पर एक अलग संस्कृति का निर्माण यहाँ हो जाता है। तो ध्यान रखिए, सांस्कृतिक भूगोल में हमें इन्हीं चीजों को पढ़ना है कि सांस्कृतिक भूगोल के अंतर्गत किन किन चीजों के आधार पर डिफरेंस पाया जाता है, किन किन चीजों के आधार पर यहाँ अंतर देखने को मिलता है। ध्यान रखिए, जब भी हम सांस्कृतिक भूगोल पढ़ेंगे तो ये एक सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि मनुष्य अपने जीवन निर्वाह के लिए किस स्थान पर क्या कर रहा है, है ना। तो मनुष्य अपने जीवन निर्वाह के लिए यदि आप समझिए पशुपालन कर रहा है, अलग क्षेत्रों में खेती कर रहा है, खेती के भी अलग-अलग पैटर्न हैं, कहीं अलग-अलग प्रकार की खेतियां की जाती हैं, तो उनसे भी अलग-अलग प्रकार की संस्कृति या आप कह सकते हैं कि सांस्कृतिक भूगोल का निर्माण होता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह याद रखिएगा कि जैसे ही मनुष्य प्राकृतिक पर्यावरण या भौगोलिक पर्यावरण में बदलाव करता है तो माना जाता है कि मनुष्य प्राकृतिक पर्यावरण में अधिक प्रभावशाली हो गया है या पर्यावरण पर अधिक प्रभावशाली हो गया है। और नित नई खोजों के बाद विज्ञान ने जितना परिवर्तन किया है उसके बाद यह देखा गया कि वास्तव में मनुष्य ने या मानव ने प्राकृतिक पर्यावरण पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया है। ये हमने जाना किसके बारे में, ध्यान रखिए सांस्कृतिक भूगोल के बारे में कि आखिर सांस्कृतिक भूगोल क्या है। तो ध्यान रखिए, सांस्कृतिक भूगोल की आप स्पेसिफिक कोई डेफिनेशन नहीं दे सकते हैं, जैसे कि हम अन्य भूगोल की डेफिनेशन दे देते हैं, जलवायु विज्ञान की हमने डेफिनेशन दी, हमने सामुद्रिकी की डेफिनेशन दी, हमने भू आकृतिक विज्ञान के लिए एक स्पष्ट डेफिनेशन लिया, उसी आधार पर हम सांस्कृतिक भूगोल की हम स्पष्ट परिभाषा नहीं दे सकते हैं। हम केवल इतना कह सकते हैं कि सांस्कृतिक भूगोल के अध्ययन के आधार पर, ध्यान रखिएगा कि जो सांस्कृतिक भूगोल है वह अध्ययन की एक विषय वस्तु है, उसके अंतर्गत विभिन्न क्षेत्रों, विभिन्न प्रकारों का या विभिन्न भू आकृतिक क्षेत्रों का, विभिन्न सांस्कृतिक भूदृश्यों का, विभिन्न भौगोलिक पर्यावरण का अध्ययन किया जा सकता है। लेकिन इस विषय वस्तु या अध्ययन के आधार पर, मानव की क्रियाओं के आधार पर एक स्पेसिफिक डेफिनेशन नहीं दी जा सकती, क्योंकि अलग अलग भौगोलिक क्षेत्र या अलग अलग भौगोलिक पर्यावरण हमारे आसपास पाए जाते हैं। ठीक है, लेकिन यदि हम संस्कृति की संकल्पना की बात करें कि आखिर संस्कृति शब्द कहाँ से आया है, है ना, कि आखिर संस्कृति शब्द आया कहाँ से है, क्योंकि हम इसकी संकल्पना की बात करें, इसके कंसेप्ट की बात करें, संस्कृति की संकल्पना, कंसेप्ट ऑफ कल्चर की बात करें, तो दरअसल संस्कृति शब्द संस्कृत भाषा के सम प्लस सम प्लस कृति से आया है। यानी ऐसा माना जाता है कि संस्कृत भाषा के शब्द सम प्लस कृति का अर्थ ही है संस्कृति। अब यहां सम प्लस, प्लस कृति का मतलब क्या है, तो जहां सम प्लस कृति का मतलब है परिष्कृत, परिमार्जित, परिष्कृत, परिमार्जित, या आप कह सकते हैं कि अपने शुद्ध रूप में जब कोई चीज आपको प्राप्त हो या मिले या शुद्ध, ठीक है। तो सम प्लस कृति का मतलब है संस्कृति, जो कि संस्कृत भाषा से लिया हुआ एक शब्द है जिसका अर्थ है परिष्कृत, परिमार्जित या शुद्ध। तो अपने आप में कोई चीज जो हमें शुद्ध प्राप्त होती है, परिष्कृत प्राप्त होती है, परिमार्जित प्राप्त होती है, उसके लिए शब्द का इस्तेमाल या प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखिए, अलग-अलग क्षेत्रों में संस्कृति को अलग अलग-अलग नामों से इनके लिए अलग-अलग शब्द है। जैसे आप इंग्लिश भाषा की बात करें या अंग्रेजी की बात करें तो उसके लिए संस्कृति में कल्चर शब्द का प्रयोग किया जाता है। क्या? कल्चर। तो अलग-अलग क्षेत्रों में इसका अलग-अलग प्रयोग देखा गया है। यह हमने एक बात की किसके बारे में? संस्कृति के ही बारे में, ठीक है। और एक बात ध्यान रखिएगा कि कुछ लोग और भी हैं जो संस्कृति या कुछ अन्य विद्वान हैं जिन्होंने संस्कृति के लिए कुछ अलग बातें कही हैं। जैसे कुछ विद्वान हैं जिनका कहना है कि जो संस्कृति है वह संस्कृत भाषा के ही एक शब्द का अर्थ है। मतलब उन्होंने कहा कि संस्कृति जो है वह संस्कृत भाषा के संस्कार का ही एक रूप है। संस्कार यानी प्राचीन समय से मनुष्य विभिन्न प्रकार की प्रक्रियाओं से आगे गुजरता रहा है और विभिन्न प्रक्रियाओं के गुजरने के क्रम में ऐसा माना गया कि इन विभिन्न संस्कारों को ग्रहण कर मनुष्य क्या बना, एक सामाजिक प्राणी बना, सामाजिक प्राणी बना। यानी कुछ विद्वानों का मानना है कि संस्कृत भाषा से के संस्कार शब्द से ही संस्कृति निकल कर आया है। उन्होंने कहा कि संस्कृति का मतलब है संस्कार। तो अंततः जो डेफिनेशन है संस्कृति की, वह डेफिनेशन क्या है कि एक उन संस्कारों के आधार पर, जिन संस्कारों के कारण मनुष्य सामाजिक प्राणी बनता है, ये सभी प्रोसेस, ये सभी प्रक्रियाएं, इन सभी संस्कारों का समूह क्या कहलाता है? संस्कृति कहलाता है। यानी इसे जीवन यापन के तौर पर लिया गया है। लोगों ने क्या कहा? लोगों ने माना, यानी उन विद्वानों की ही हम चर्चा कर रहे हैं जिन्होंने संस्कृति के बारे में कहा। उन्होंने कहा कि अनुष्ठानों को संपन्न करने के बाद या विभिन्न संस्कारों को संपन्न करने के बाद व्यक्ति जब अपने शुद्ध रूप में, या आप कहें कि एक सामाजिक प्राणी के रूप में निकलता है, या मानव एक सामाजिक प्राणी के रूप में जब जाना जाता है, तो उन सभी संस्कारों का समूह किसके अंतर्गत आएगा? संस्कृति के अंतर्गत आएगा, ठीक है। और संस्कृति की डेफिनेशन के लिए भी ध्यान रखें, यदि आप कल्चर की ही बात करते हैं हम, तो विभिन्न विद्वानों ने इसकी अलग-अलग डेफिनेशन दी है। एक विद्वान की यदि हम बात करें, मॉन्टेग्यू, आपने मॉन्टेग्यू का नाम जरूर सुना होगा, ठीक है। तो मॉन्टेग्यू ने भी संस्कृति की डेफिनेशन दी है। इन्होंने कहा है कि संस्कृति मनुष्य के जीवन यापन की एक प्रोसेस है। यानी संस्कृति के लिए उन्होंने क्या कहा कि संस्कृति या कल्चर क्या है, एक मनुष्य के जीवन यापन की एक पद्धति है। मनुष्य के जीवन यापन की एक पद्धति है। तो इस तरह विभिन्न विद्वान आए जिन्होंने संस्कृति की अलग-अलग डेफिनेशन दी है। इन डेफिनेशन के आधार पर मतलब आप कह सकते हैं संस्कृति की कई परिभाषाएं हैं, लेकिन मुख्यतः जो माना जाता है वह यही माना जाता है कि संस्कृति शब्द को या संस्कृति या संस्कृति शब्द को कहाँ से लिया गया है, संस्कृत से लिया गया है। संस्कृत भाषा के सम प्लस कृति से लिया गया है, जिसका अर्थ है शुद्ध और परिमार्जित या परिमार्जन या आप कह सकते हैं परिष्कृत। कुछ विद्वानों को मानना है कि संस्कृत शब्द के संस्कार से यह निकलकर सामने आया है, जिसका अर्थ है कि एक खास अनुष्ठानों के बाद व्यक्ति या प्राणी उन विभिन्न संस्कारों को लेकर, उन विभिन्न संस्कारों को ग्रहण कर मानव एक सामाजिक प्राणी बनता है। तो इस तरीके से संस्कृति की अलग-अलग डेफिनेशन है। संस्कृति को विभिन्न मूल्यों, विभिन्न शैलियों, विभिन्न प्रथाओं, विभिन्न रीति रिवाजों के तौर पर भी देखा जाता है कि ये विभिन्न प्रथाओं, रीति रिवाजों के आधार पर जो बाद में एक मनुष्य सामाजिक प्राणी बनता है, तो इन सभी रीति रिवाजों, प्रथाओं और मूल्यों, शैलियों के तौर पर भी संस्कृति को देखा जाता है। ऐसे आप ध्यान रखिएगा, विभिन्न मूल्यों, शैलियों, प्रथाओं, रीति रिवाजों के समूह के रूप में भी, जो कि मनुष्य को क्या करता है, मानव या सामाजिक प्राणी बनाता है, इसके तौर पर भी इसे देखा जाता है। ठीक है, तो इन सभी चीजों का क्या है, एक ही समूह माना जाता है। तो ये तो हमने देखा संस्कृति की उत्पत्ति के संदर्भ में। संस्कृति के संदर्भ में ध्यान रखें कि संस्कृति के कुछ खास तत्वों के बारे में भी चर्चा की गई है कि संस्कृति के कुछ आंतरिक तत्व हैं। आंतरिक तत्व यानी संस्कृति कब कही जाएगी कि वह संस्कृति है। तो देखिए, जब भी हम किसी क्षेत्र की बात करते हैं, उस क्षेत्र के भौगोलिक पर्यावरण की बात करते हैं, कैसा भौगोलिक पर्यावरण वहाँ मौजूद है। जैसे कि हम जानते हैं जनजातियों के बारे में जब हम चर्चा करते हैं तो उनकी अपने रीति रिवाज हैं, उनकी अपनी प्रथाएं हैं, तो ऐसा माना जाता है कि उनकी अपनी सांस्कृतिक विविधता है। ठीक है, उनकी अपनी सांस्कृतिक विशेषता है, उनकी अपने सांस्कृतिक संरक्षण के लिए प्रयास भी किए जाते हैं। तो वे सभी एक्टिविटीज जो उनमें अलग देखने को मिलती है, उनमें अलग तरीके से पाई जाती है, वे उनकी संस्कृति के रूप में जानी जाती है। तो ध्यान रखिए, जब भी हम संस्कृति की बात करते हैं तो संस्कृति के आंतरिक तत्वों की बात करते हैं कि संस्कृति में कौन-कौन से आंतरिक तत्व पाए जाते हैं। तो जब हम किसी क्षेत्र की संस्कृति के बाद बारे में बात करेंगे तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहले तो हम यह कहते हैं कि वह पूरे किसी रीजन में तो होगा ही वह, यानी एक इसका सांस्कृतिक क्षेत्र होना चाहिए, है ना, क्योंकि एक क्षेत्र पर ही वह संस्कृति डेवलप होगी, निर्माण होगी। जब भी हम बात करते हैं जनजातीय समूहों के बारे में, अभी भी कुछ अलग-अलग समुदाय पूरे भारत में अलग-अलग राज्यों की अपनी अपनी संस्कृति है, क्योंकि उनके रीति रिवाज, उनकी रहन सहन, भाषा, बोली, ये सब अलग-अलग हैं। तो इस आधार पर एक उनका अपना सांस्कृतिक क्षेत्र है, है ना, उनका अपना एक कल्चरल क्या है, रीजन है, ठीक है। इसके अलावा उनकी अपनी सांस्कृतिक प्रथाएं हैं, सांस्कृतिक रीति रिवाज हैं, जिन्हें हम सांस्कृतिक प्रसार, रीति रिवाज या आप अलग-अलग नामों से जानते होंगे। तो किसी भी क्षेत्र की उनकी अपनी क्या है, रीति रिवाज है, अपनी प्रथाएं हैं, उनके आधार पर क्या होता है, संस्कृति का निर्माण होता है, ठीक है। इसके अलावा अपनी उनकी सांस्कृतिक पारिस्थितिकी है, ध्यान रखिएगा, सांस्कृतिक पारिस्थितिकी, और यह अपने आप में एक महत्वपूर्ण टर्म है, सांस्कृतिक पारिस्थितिकी। ध्यान रखिए, सांस्कृतिक पारिस्थितिकी से भी सवाल पहले नेट जेआरएफ की परीक्षा में पूछा गया है, जिसके लिए जो शब्द इस्तेमाल किया जाता है ध्यान रखिएगा, कल्चरल इकोलॉजी, ठीक है, कल्चरल इकोलॉजी। तो ये भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण टर्म है। कल्चरल इकोलॉजी की जब हम बात करते हैं, यानी मनुष्य और पर्यावरण के बीच एक संबंध की बात की जाती है, क्योंकि मनुष्य और पर्यावरण के बीच अनुकूलता स्थापित होती है। कहीं ना कहीं प्राकृतिक पर्यावरण के साथ, अपने आसपास के पर्यावरण के साथ मनुष्य अनुकूलता स्थापित करता है, और इस अनुकूलता को स्थापित करने में एक सांस्कृतिक परिस्थितिकी का निर्माण होता है, एक, एक, एक कल्चरल इकोलॉजी का निर्माण होता है, और इस कंसेप्ट को ही सांस्कृतिक पारिस्थितिकी के तौर पर जाना जाता है। ध्यान रखें, सांस्कृतिक पारिस्थितिकी, ठीक है। तो एक यदि हम सांस्कृतिक या संस्कृति के आंतरिक तत्वों की बात करते हैं तो सांस्कृतिक क्षेत्र उसमें शामिल हो जाता है, सांस्कृतिक प्रसार उसमें शामिल हो जाते हैं, सांस्कृतिक पारिस्थितिकी शामिल हो जाते हैं, सांस्कृतिक भूदृश्य इसमें शामिल हो जाते हैं, सांस्कृतिक अंतर संबंध इसके अंतर्गत शामिल हो जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, सांस्कृतिक भूदृश्य कैसे भौगोलिक पर्यावरण है, इस आधार पर भी संस्कृति तय होती है। इसके अलावा सांस्कृतिक अंतर संबंध विभिन्न क्षेत्रों, लोगों, उनकी संस्कृतियों के बीच अपने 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 क्या है, अंतर संबंध है। तो ध्यान रखिए, जब भी हम आंतरिक तत्वों की बात करते हैं तो विभिन्न विद्वानों ने अलग-अलग प्रकार के आंतरिक तत्वों के बारे में चर्चाएं की हैं, आंतरिक तत्वों के बारे में उन्होंने बातें की हैं, और आंतरिक तत्व ध्यान रखिएगा अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग तरीके से भी तय किए जा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अलग-अलग क्षेत्र की अपनी अपनी विशेषताएं हैं, अपनी अपनी ऐतिहासिक धरोहर भी है। तो हम संस्कृति के आंतरिक तत्वों में ध्यान रखिए ऐतिहासिक धरोहरों को भी शामिल कर सकते हैं या ऐतिहासिक धरोहर या ऐतिहासिक तत्व, इन्हें भी शामिल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सभी क्या है, आंतरिक तत्वों के अंतर्गत आएंगे। किसके आंतरिक तत्व हैं ये? संस्कृति के। ठीक है, तो संस्कृति से जुड़ा हुआ यदि कोई सवाल आता है नेट जेआरएफ की परीक्षा में तो आप उसे हल कर पाएं कि दरअसल वास्तव में सांस्कृतिक भूगोल है क्या। विभिन्न पर्यावरण की जब हम बात करते हैं तो भौगोलिक परिदृश्यों की बात करते हैं, भौगोलिक पर्यावरण की बात करते हैं, प्राकृतिक पर्यावरण की बात करते हैं। प्राकृतिक पर्यावरण यानी क्या? तो भूमि, वन, मनुष्य, जीव जंतु, ये सभी इसके अंतर्गत आते हैं। तो प्राकृतिक पर्यावरण का ध्यान रखें, यहाँ पर मनुष्य को यदि आप अलग करें तो प्राकृतिक पर्यावरण का मनुष्य के साथ जो अंतरक्रियाएं होती हैं, मनुष्य अपनी आवश्यकता के अनुसार अपने ज्ञान और कौशल के बाद जो अलग अलग प्रकार की एक्टिविटीज तय करता है, जो अलग अलग सांस्कृतिक भूदृश्यों का निर्माण करता है, यही सांस्कृतिक भूदृश्य उस पूरे क्षेत्र की, उस पूरे, पूरे रीजन की सांस्कृतिक भूगोल को या सांस्कृतिक भूगोल के निर्धारण में क्या होता है, सहायक होता है। ठीक है, इसी प्रकार से एग्जाम्पल के तौर पर हमने देखा भी, पर्वतीय क्षेत्र के लोगों की संस्कृति अलग होती है क्योंकि वहाँ उनका जो भौगोलिक पर्यावरण है वह अलग है। और जो मानव, यदि हम बात करें मैदानी क्षेत्र के मानव की, मैदानी क्षेत्र के लोगों की, तो उनकी अपनी संस्कृति, उनके रीति रिवाज, पहनावे, वेशभूषा, ये सब पर्वतीय क्षेत्रों से अलग देखने को मिलती है। ठीक है, तो इस तरह संस्कृति, संस्कृति या सांस्कृतिक भूगोल क्या है, संस्कृति शब्द की अवधारणा कहाँ से आई, हमने बात की संस्कृति के आंतरिक तत्वों के बारे में। अब यहाँ पर एक शब्द आपने देखा होगा, ऐतिहासिक धरोहर, है ना, या इन्हें हम सांस्कृतिक धरोहर के तौर पर भी जानते हैं। सांस्कृतिक धरोहर दो प्रकार की होती है, मूर्त और अमूर्त। ध्यान रखिएगा, सांस्कृतिक धरोहर के इन दोनों रूपों की, अमूर्त और मूर्त, इन दोनों रूपों के संरक्षण की बात हम करते हैं और इन दोनों को संरक्षित करने का प्रयास करते हैं। अमू अमूर्त यानी आप क्या इनके इसके अंतर्गत क्या रख सकते हैं, कला है कोई, ठीक है, कोई संस्कृति है, किसी क्षेत्र की कोई खास विशेषता यदि आ जाती है, है ना, कोई, या आप मान लीजिए कि आपने किसी खास क्षेत्र के का अपना कोई मूल्य है, है ना, तो उस पूरे खास क्षेत्र का अपना मूल्य है, उस क्षेत्र की अपनी कुछ प्रथाएं हैं, उस क्षेत्र के अपने कुछ रीति रिवाज हैं, तो ये सब किसके अंतर्गत आ जाते हैं, ध्यान रखिएगा, अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर या सांस्कृतिक विरासत के अंतर्गत ये सारी चीजें आ जाती हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं मूर्त सांस्कृतिक विरासत की, ठीक है, कि मूर्त सांस्कृतिक विरासत आखिर क्या है, तो जब हम मूर्त सांस्कृतिक विरासत के बारे में चर्चा करते हैं, मूर्त, ध्यान रखिए, मूर्त यानी जो हमें दिखाई दे रहे हो, दिखाई दे रहे हो यानी आप बात करें इमारतों के बारे में, हमें विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग इमारतें देखने को मिलती हैं, जो पीढ़ी दर पीढ़ी आगे संरक्षण के लिए क्या होती हैं कि आगे के जो पीढ़ी है उनका संरक्षण करें, अपने धरोहर का रखरखाव करें, ताकि आगे आने वाली पीढ़ियां भी जानें कि उनकी संस्कृति क्या रही है, उनकी विरासत क्या रही है, उनकी धरोहर क्या थी। तो सही में ये ध्यान रखिएगा, जब भी आप बात करेंगे किसके बारे में, ऐतिहासिक धरोहरों के बारे में, तो अपने आप में महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये अपने कई समय से, बहुत प्राचीन समय से अपनी रीति रिवाजों, मान्यताओं, विश्वासों, प्रथाओं को लेकर आगे बढ़ते हैं, अपनी कलात्मक जो उनकी दृष्टि है उसको आगे लेकर बढ़ते हैं और इनके ही अपने स्वरूप के जब संरक्षण की बात हम करते हैं तो यही होता है क्या, ऐतिहासिक धरोहरों का संरक्षण। तो ऐतिहासिक धरो-, धरोहरों के दोनों टाइप हमने देख लिए, अमूर्त देख लिए और मूर्त, जिसके अंतर्गत हमने विभिन्न चीज़ों के बारे में चर्चाएं कर ली हैं। इमारतों के साथ साथ आप इसमें वस्तुएं भी ऐड कर लीजिएगा, कुछ वस्तुएं भी क्या होती हैं जो कि मूर्त होती हैं, दिखाई देती हैं, ये सब मूर्त सांस्कृतिक धरोहर के तौर पर जानी जाती है। ठीक है, तो आज की वीडियो में हमने चर्चा की किसके बारे में, सांस्कृतिक भूगोल के बारे में, सांस्कृतिक भूगोल क्या है, संस्कृति शब्द की संकल्पना के बारे में चर्चा की, कंसेप्ट के बारे में चर्चा की, सांस्कृतिक भूगोल के आंतरिक तत्वों के बारे में चर्चा की। इसके आंतरिक तत्वों में आप बहुत सारी चीज़ों को ऐड डाउन भी कर सकते हैं। ठीक है, और हमने बात की किसके बारे में कि हमारी जो सांस्कृतिक धरोहर है वो कितने प्रकार की होती है, क्या है। ठीक है, तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही, उसमें चर्चा करेंगे किसी अन्य खास टॉपिक पर। तब तक आप पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।